पड़ी से ना हमर लगे तो माने पचास को हीरोईन हमें के काम खाती रखले बनी हम काम को रखाती रखले बनी पचास हीरोईनों का दिवाना हूँ मैं पचास हीरोईनों के दिल में रहता हूँ जाने कहा कहा नहीं रहता तो तुमको अच्छे करने आता है बे तो तु कहां है बे एको पतनी अपना पती से कह दिया आरे कि छोड़ी के जा दी जाई बाकरे जा अगिया लागि जाई खा जाना मे लोधियाना प्सक्राणा मे दोने कदी करता है अगिया ठल है यह लोटे भी खाना मे कि छोड़ी कहदी जाई बाकरे जाई कि छोड़ी के जादी जाई बहयागिया लागि जाई खाजाना में लोधियाना तो लोधियाना जनी जाई फोने कदी करा खाना तो लोधियाना जनी जाई बंद कदी करा खाना में दिल ले गया पर देशी कोई रोक ना था क्या होगा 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 मेरा सोच ना था क्या होगा, होगा, होगा मेरा सोचना था लोधियाना जोनि जाए उन्न पाधि काना खाना बई यह थोड़ा साइड होई ना थोड़ा से साइड हो जाई है आप लो रिदम जहां बज रहा है वहां मत रही है दिवान की अच्छी है पर हालो हालो काहे तरवा तुरे पल अगल वड़कातू तो तूर देता तो हमुठीक हो जेती सब जना मिलके तरवा तूरिये दो हाथ दो रख थोड़ा सा भाभू ढखेला ठकली मत कर लो तार तूर जेही न तो इमाइक बंद हो जेए बाभू तो थोड़ा सा ध्यान दलो और अ हतिया जवनिया हो ताजी आने हो ए राजा कॉल तु आज जन पान हो देखे आपकी बहनों का हिस्तिती चल रहा है चड़ली जवनिया हो ताजी आने हो ए राजा कॉल तु आजी के बाद हो ए राजा कॉल तु आजी के बाद हो अरे कवन माजा मिले न तहरा घरवावाला खाना में लोधियाना जनी जाही फोने कदी कर खाना में काहे पागल बना के छोड़ी जालू काहे पागल बना के छोड़ी जालू अरे तिया कह तिया दिलावा के दहरा उठा जालू मौली ले तेल हम कही के आई हो दादा मौली ले तेल हम कही के आई हो दादा मौली ले तेल हम कही के आई हो दादा एक मिनट रुके आप लोग यहां से उतरियेगा कि मैं उतर जाओ अरे भाई हम हूँ हम हूँ वही परिवार के आदमी है यार भया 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 अच्छा अच्छा सबकु भीया थुणा सा क्या करूं में समझ नहीं पा रहा तू लोग का लराईली नीमन से हो जाए देवा जब ना हिसाब से तू लोग करत देरा नहां राता नहीं खेला गौत यह तू लोग अस्थी रहे देवा आप इधर आए रिंकु भीया कहा है कोई नहीं है यार बहुत सारी कलकार भी है गाने वाले आप लोगों के पास बताए उपलब्धी यह नहीं कि आप सब्द कहुंसा बोल रहे हैं उपलब्धी यह है कि उस सब्द कितना प्यारा बोल रहे हैं उपलब्धी यह नहीं कि आप बहुत बढ़ियां आदमी हैं उपलब्धी यह है कि आपका जुबान कितना बढ़ियां हैं क्योंकि यह सटर खुलता है ने तभी पता चलता है कि दुकान सोने के है कि कोई लागी हम जिंदिगी में बोलते बहुत हैं और बोलते इस लिए हैं कि मेरा काम ही है बोलना हूँ मैं बोली काई रोटी खाता हूँ भाई जिंदिगी में सबको पता है आजे आर जेडी पाटी साइदे मैं भी उस समय पैदा नहीं हुआ होगा हमारे बड़े भाईते जसुई जी भी नहीं होंगे ठेज परताबजी भी नहीं होंगे यहां जितनी जेनरेशने साइद उस नहीं होगे बट लालू परसाद यादो इंसान नहीं एक भगवान का नाम है जिंदिगी में एक चीज में मैं कहां जाओंगा नहीं जाओंगा यह मुझे पता नहीं मैं एलेक्सन लड़ूँगा नहीं लड़ूँगा मुझे पता नहीं मैं नेता बनूँगा नहीं बनूँगा यह पता नहीं बट यह पता है यह पता है कि मैं जहां भी रहूँगा अपने भजपूरी भासा के लिए अपने लोगों के लिए जो जरूरत होगी मैं हमेशा खड़ा न जा रहूंगा जहां अच्छे काम होंगे उसमें मेरा हिस्सा होगा क्योंकि मेरे मन में है जिन्दिगी में खेसारी को नेता नहीं बनना है आप सबका बेटा बनके जीवन चलाना है और मैं खुश हो यार मैं खुश हो और बहुत खुश हो दो दो बच्चे हैं पचीश-तिसको मेहरारू है पचीश-तिसको मेहरारू मतलब की मेहरारू एकेगो है मेन मैने मेन मेन काम करने वाली एकेगो है बाकी पलांटी मरने वाली बहुत है जिनके साथ मैं अपने जीवन को चलाता हूँ तो बात वहाँ नहीं है जिन्दिगी में एक चीज़ हमेशा ध्यान रखियेगा दो चीज़ों को कभी भूलियेगा मत एक माँ जो आपको दुनिया मे लाई है और एक पत्नी जो पूरी दुनिया छोड़के आपके लिए आई है अपने माँ बाप को कभी भूलियेगा मत जिन्दिगी में एक माही बाप है जिसका प्यार ने जिसके प्यार में ना कोई स्वार्थ नहीं होता वो हमेशा हमारे मैं बुरा करके आऊं तभी हमें दुलारते है मैं अच्छा करके आऊं तभी हमें दुलारते है तो माँ बाप और परिवार का हमेशा हिस्सा रखिएगा जिन्दिगी में एक चीज़ और हर आदमी कहता है ना मैं ये करूँ मैं वो करूँ मैं ऐसा करूँ तो किसके लिए चोरी करिएगा, किसके लिए करिएगा, मत करिए, जिंदिगी में हमेशा ध्यान रखिएगा, कि ये सरीर जो है ना, बेटी दमाद की हो जाएगी, बेटा पतोह का हो जाएगा, सरीर समसान का हो जाएगा, और जिंदिगी मौत की हो जाएगी, पूरे जीवन धन धन करियेगा लाश्ट में नी धन ही लिखाने वाला है तो फिर चोरी किस बात की आई